पी हम numerical sum देखेंगे जिसे हमें kramers rule से solve करना है इस question में हमें 3 linear equation दी हुई है 1, 2 and ये 3 और तीनों equation में जो है 3 variable x, y, z, x, y, z और x, y, z तो इस question में हमें x, y और z ये जो 3 variable है इनके values निकालने हैं by using kramers rule ठीक है, तो kramers rules को हम कैसे use करते हैं determinant की property को use करके हम solve करते है linear equations को तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो हमारे 3 linear equation है इसको हम determinant के form में लखेंगे, ठीक है, तो हम अभी सबसे पहले निकाल रहे है d, और d निकालने के लिए, देखो, यहाँ पे x है x के साथ कुछ नहीं है, मतलब x का coefficient क्या है 1, 2 का coefficient, y का coefficient है 2, z का coefficient है 3, x का coefficient है 2, y का coefficient है 4, and z का coefficient यहाँ कोई numerical term नहीं है, means 1 है, वैसे ही 3 है, यहाँ coefficient x का, 2 coefficient of y है और 9 है, वो coefficient of z है, ठीक है, और यह जो terms है, यह constant terms है so, अब जब हम d निकालेंगे, तो d निकालते समय हमको, क्या करना है, first column में हम x के coefficient लिखेंगे second column में हम y के coefficient लिखेंगे, और third column में हम z के coefficient लिखेंगे और ध्यान रखेगा, इसका जो sign है, और जो sequence है, वो same रहेंगा, जैसे आपे 1, 2, 3 है, तो हमने बराबर 1, 2, 3 लिख दिया, 2, 4, 2, 2, 4, 2, 3, 1, 9 and 3, 1, 9, इसके पहले हम कई बार determinant निकाल चुके है एक बार में फिर से आपको बता देती हूँ कि determinant हमको यहां कैसे निकालना है, first element लिखती है, one, यह plus इस column और उस row को eliminate करके, जो बचे हुए element है, उसको जैसे का है, वैसे लिख देंगे, फिर हम minus लिखके, second element लेंगे, second element लेंगे, row का, और फिर उस row और उस column को छोड़के, ज two, three and one, nine, जिस order में वो लिखे हुए है, उसी order में हमको लिखना है, फिर हम लिखेंगे, plus three करके, उस row और उस column को छोड़के, बचे हुए element हमने लिखती है, ओके, आगे हम क्या करेंगे, cross multiplication करके, solve करेंगे, one का one लिख देंगे, four into nine, four into nine, minus two into one, फिर minus two का minus two, जैसे का, जैसे वैसे ही, two into nine, three into one, plus, plus three, two into two, minus three into four, ओके, आगे होगा हमारा, 36 minus two, यह हो जाएगा, 18 minus three, यह four minus 12, ठीके, आगे solve करेंगे, हम इनको, 34 आजाएगा, यहाँ पर 15, यहाँ minus eight, minus eight क्यों आ रहा है, क्योंकि जो 12 है, यह greater value है, four से, और इसका sign जो है, minus eight, यहाँ पर 34 बचेगा, minus 30, and minus, plus, minus, minus, minus 24, सबसे पहले हम इनको solve किया, मैंने तो four आया, बचा हुआ, minus 24, इसको solve करेंगे, तो d हमारा आया है, minus 20, ठीके, d हमारा आया, minus 20, अभी और एक आपको बतातू, कि हमको इसके बाद निकलना है, dx, dy, and dz, जब हम dx लेंगे, dx निकालने के लिए, जो हम determinant लेंगे, उसमें हम x के, dx निकालने के लिए, x की coefficient नहीं लिखेंगे, और उसके जगापे हम यह पूरी constant term लिखेंगे, similarly, जब हमें dy निकालना है, dy निकालने के लिए हम x के coefficient को नहीं लिखेंगे, उसके जगा constant term लिखेंगे, और x के coefficient और z के coefficient जैसे के वैसे लिखेंगे, similarly, जब हम dz निकालेंगे, dz के लिए हम x के coefficient जैसे के वैसे लिखेंगे, y के coefficient जैसे के वैसे लिखेंगे, z के coefficient हम नहीं लिखेंगे, और उसके जगा हम constant term लिखेंगे, तो dx निकालने के लिए, dx निकालने के लिए, मैंने यहाँ पे आप देख सकते है, x के coefficient मैंने नहीं लिखे है, उसके जगा मैंने constant term 6, 7, 14, 6, 7, 14, y के coefficient जैसे के वैसे लिखेंगे, determinant को solve किया, d निकालने के लिए, वैसे ही मैं d x के लिए solve करते जाओंगे, ठीक है, तो मेरा answer आजाएगा, यहाँ पे minus 20, similarly मैं d y निकाल रही हूँ, d y के लिए क्या, यहाँ पे मैंने y के coefficient नहीं लिखते हूए, constant term लिखी, जिस order में वो लिखेती, determinant, इसके determinant के मैं value निकालती हूँ, तो इसके भी determinant की value मेरे पास आ गई है, 20, similarly d z को मैंने solve किया है, d z को मैंने x की coefficient जैसे के लिखे, y की coefficient जैसे के लिखे, लेकिन z की coefficient के जगा मैंने constant लिखती, ठीक है, तो d z की value मेरी i है, minus 20, ठीक है, so, तो मेरे पास अभी जो values चाहिए थी, मुझे variables की value निकालने के लिए वो आ गई, d, dx, dy and dz, अभी जो मेरा x variable निकालने के लिए मेरा formula है, dx upon d, dx भी मेरा minus 20 है, और dy भी मेरा minus 20 है, minus 20 बंजा, minus 20, कितना answer आ जाएगा, 1, मतलब x value कितनी आई है, 1, similarly y का formula के निकालने के लिए क्या रहेगा, dy by d, वो भी minus 20, minus 20, cancel out होके बचेगा, only 1, z निकालने के लिए भी same formula, dz upon d, same था, cancel out होके हमारे पास बचेगा, only 1, लब d, z, x, y, z की हमारी value कितनी आई है, 1, ठीक है, अभी देखे, मैं मेरा x की value भी 1 आई है, y की value भी 1 आई है, और z की value कितनी आई है, मेरी 1, तो ये मेरे answer जो है, वो right है, क्या, ये check करने के लिए में क्या करती हो, मैं ये जो first equation है, first equation में value put up कर देती हूँ, variables की, ठीक है, x की value मेरी 1 थी, y की भी value मेरी 1 है, plus z की भी value है, मेरी 1, इसे मैं solve करूंगी, तो क्या बचेगा, यहाँ पे 1, 2 into 1, 2, plus 3 into 1, 3, तो इनको मैं plus करूंगी, 1, plus 2, 3, 3, plus 3, 6, तो देखो, मेरा क्या answer आगया, 6, similarly, मैं इस equation में भी value put up करूंगी, तो मेरा answer आजएगा, 7, इस equation भी मैं x, y, z की value put करूंगी, तो मेरा answer आजएगा, 14, तो मेरा जो answer आजएगा, x, y, z is equals to 1, यह क्या है, right है, क्योंकि इस equation में जब मैं value put कर रही हूं, इसके तो मेरा answer क्या आजएगा, x, thank you.